स्वागत है आप सभी का MTV NEWS INDIA की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल। वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएं, जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर पास आए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
उत्तर प्रदेश में शीतलहर का कहर जारी, तेज बर्फीली हवाओं ने सूबे में गलन बढ़ा दी है। प्रदेश के कई जिलों में शीतलहर और कोहरा देखा जा रहा है। राजधानी लखनऊ में भी इससे अछूता नहीं है। सर्दी के बढ़ते असर के मद्देनज़र यूपी सरकार के शिक्षा विभाग ने पहली से आठवीं तक के सभी स्कूलों को 14 जनवरी तक बंद रखने का ऐलान किया है। आपको बता दें aaj ka mausam. उत्तर भारत के विभिन्न राज्यों में इन दिनों भीषण ठंड और घने कोहरे ने कहर बरपा रखा है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चल रही शीतलहर ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के दौरान यहां भीषण ठंड का रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम के जानकारों के मुताबिक पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में कोल्ड डे की स्थिति बन सकती है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी शीतलहर की स्थिति बनी रहेगी। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख में हल्की बारिश के साथ बर्फबारी होने की आशंका है। इसके साथ ही गंगा के मैदानी इलाकों में घना कोहरा छाने की आशंका जताई गई है। इससे लोगों की मुसीबतें और बढ़ेंगी। पंजाब, हरियाणा में ठंड और घना कोहरा। पश्चिमोत्तर भारत में भीषण ठंड और घने कोहरे का प्रकोप बना रहा। घने कोहरे के कारण सड़क, रेल और हवाई यातायात भी काफ़ी प्रभावित हुआ है। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमोत्तर भारत में अगले चार दिनों तक मौसम खुश्क बने रहने के साथ ही घने कोहरे का प्रकोप भी दिखेगा। इसके साथ ही शीतलहर भी लोगों के लिए मुश्किलें बढ़ा रही है। पंजाब के कई जिलों में भीषण ठंड का प्रकोप बने रहने से न्यूनतम पारा चार से छः डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। दूसरी ओर हरियाणा भी भीषण ठंड और घने कोहरे की समस्या से जूझ रहा है। यहाँ भी न्यूनतम तापमान और पारा चार से आठ डिग्री सेल्सियस के बीच रहा। नारनौल में न्यूनतम पारा तीन डिग्री सेल्सियस और सिरसा में पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इन इलाकों में दिखेगी शीतलहर। अगले 24 घंटे के दौरान जम्मू कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश के साथ बर्फबारी होने की आशंका है। स्काईमेट वेदर के मुताबिक आज शाम से बारिश और बर्फबारी की तीव्रता और फैलाव बढ़ने की आशंका है। गंगा के मैदानी इलाकों में घना कोहरा छाया रह सकता है। वैसे दिल्ली, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसकी तीव्रता में कमी आने की संभावना है। पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में कोल्ड डे की स्थिति रह सकती है। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पश्चिमी राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में शीतलहर की स्थिति जारी रह सकती है। मध्य प्रदेश में ठंडी का प्रकोप जारी। प्रदेश में पिछले छः दिनों से कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।